नमस्कार दोस्तों जहंद डिके यादब नीज में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम देखेंगे पाकिस्तानी मीडिया की एक और लेटेस्ट डिवेट लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें और सेयर करें आएए देखने है वीडियो जैहन वंदे मातरम इसका मतलब है कि ये जो स्टेटमेंट है कि अगर I.M.F. की तरफ हम नहीं जाते तो डिफॉल्ट यकीनी है। ये सही स्टेटमेंट है। ये खुदाना खासता है। ये काफी हद तक सही। इसकी मिसालाप ऐसे ले लीजिए कि एक नहीं हमारे हालात ऐसे हैं कि हमें वो कमेटी डालनी चाहिए है। इन गर्दिशी कर्दों से जान चुड़ाएगा। स्ट्राइटिजी है। आप एक मुलका मैं आपको एक्जामपल दे देता हूं। स्री लंका जो हमसे बहुत खरीब है। और जिसकी फीक चस आमदनी हमसे दो गुना है। उसके बावजूद वो डिफॉल्ट कर गए एपरिल के महीने में पिछले साल। उसके बाद क्या उसके तोरण बाद पबलिक एजिटेशन हुआ और क्राइम मिनिस्टर साब के घर तक को जला दिया गया। तो सोशल इंटरिस्ट की गुनजाश पैदा होती है। आठ पुजिशन ये है तकरीबन साथ आठ नौ मैने के बाद इस सिरी लंका में अफरात जर की रफ्तार 61 पी से इन हालात में आब बताईए कि पाकिस्तान के अवाम का क्या मशर्थ हो से है। पाशे साब यहीं पे मैं जो आज कल मैं पढ़ रहा था कि को तकरीबन 32 फीसद अफरात जर की शरा है। मेरा आप चैसे सवाल है आम आदमी को तो हम जैसे को तो गर्जने के आई है मैंफ के पास जा रहा है नही जा रहे, डीफॉल्ट हो रहा है। उस बिचारे के लिए क्लेए यह 52 फीसद जो मेंगाई है इसका कोई स्कोप है, यह खडी हो जाए, या कम हो जाए, या कंट्रोल हो जाए, कोई ऐसा मैजिक है, है? कैसी हो सकत? और इसके लिए एक फंडमेंटल स्टρι डिसिशन लेना है आपको और वो क्या है हमारे जो मुलक के अमीर तपका है टॉप वन पसेंट और शरफा जिसे हम कहते हैं अलीट बेश शुमार मरात उनको पिछले 75 साल से मिल चुके हैं अन्दाजा हमारा ये है कि मैंने अब ये रिपोर्ट के लिखी थी यूमन डिवलपन्ट रिपोर्ट यून टीपी की पिछले साल की जिसमें हमने ये थाबिच किया है कि जो मरात हमने पाकिस्तान के अमीर तपके को दिये हैं वो तकरीब बन दो हजार अरब हैं अब वक्त आ है कि वो वापिस लें अबल और अगर आपको मूल को चलाना हैं तो ये दो हजार अरब के मरात आप वापिस लें और इसमें से आदा हिस्सा जो है बज़िछे को कम करें और डिवेलेप्मेट के खर्चों के लेज़ जाएं और हर साल हजार अरब के targeted subsidies and transfers हवाम को करें. मैं एक चोटा से example देदेता हूँ, आप मुनासिब समझेगें. जी प्लीज. Agricultural income tax, हमारे मुलक के सबसे बड़े जमिनदार गेते हैं. उनकी सालाना आमदनी हजार अरब के खरीब है. तीच खांच के वो मुश्किल से तीन अरब बेंगें. तीन अरब. और दूसरी तरफ, यस और खाने पीने की अश्या पर सत्रा फीस्द टैक्स लगाए है पिछली हुकुमत ने. तीनी पर और घी पर. इतना रेवनिय उठाते हैं हम. इन दो खाने पीने के अश्या जिसका बोज अवाम पर पढ़ता है 110 अरब. अवाम पर खाने पीने की टैक्स लगाई और सबसे अमीड जमिनदारी तफ़का जो है उससे रेवनियू नहीं ले पा रहे हैं आप. तो ऐसा निजाम चलनी से. तो वो मिशनिक साइट में उगा दिया, दूसरी साइट पे एक और छेर रूकनी कमेटी बनादी जिसमें इनों ने मिया मनशेसाब को डाल दिया और एक दो और लोगों को डाल दिया और उस कमेंटी का भी मकसद यही था जी के रिफॉर्म्स इमिजर शॉर्ट है में आपको क्या मैज़ लेने है तो लगता है कि हकोमत का कुछ समझ नहीं आरी कुछ नहीं करना क्या अब यहाँ जो इस वक्त पाकिस्तान के एकनॉमिक चैलेंजिस हैं बहुत से लोगं का ख्याल है कि हम अब एक बंद गली में चले गए हैं हमारे जो दोस्त मुमालिक यूजली जो हमारी मदद किया करते थे साथी फाइनस मिनिस्टर का जो स्टेटमेंट है हमारे सामने है कि अब वो भी कहते हैं कि हम जो कैश ग्रांट्स हैं वो हम अपने दोस्त और इतादी मुमालिक को नहीं देंगे उनको रिफॉर्म्स करना पड़ेगी तो ये जो सुरतिहाल है अलेक्शन हो या ना हो जो गवर्मन्ट भी आती है डियू थिंग कि हमें रैडिकली चीजों को चेंज करने की ज़रूरत है वरना ये जो डिफॉल्ट होने से हमें को बचा नहीं सकता बिलकुल जी आइ टोटली अग्री विद यू देखिए बाव सुने मैं एक इनकिशाफ करता हूँ आप लों के सामने आज से छे-ाठ महीने पहले चैनीज गवर्मन्न ने मेरे से डवाइस ली थी कि वो रोलोर की बात हो रही है आपके क्या ख्याल है पाकिस्टान एकानिवी की उपर मैंने उनको कहा मैं कहा इफ यू आर ट्रू फ्रेंड वा पाकिस्टान आप पैसे तब दें जब पाकिस्टान की हकूमत रिफॉर्म करें वरना आप देते जाएंगे हम मक्रूज होते रहेंगे पाकिस्टान नीचे गरता रहेगा ये लोग उड़ा रहे हैं पाकिस्टान के देर से थे बात ये कि अब वो आखिर वहां पर आ पहुंचेंज जिसका हमें जिसे हम डर रहे थे अब आदियर कि इस ऐसे मौके पर मेरे ख्याल में पुलिटिकल गर्मेंट्स इस पूजिशन में नहीं हैं इनको अगर कोई काम करना है सब ने मिलकर ये फैसला करें कि हम एक परमेंट्स एकटार कि उनको इंपावर करते हैं कि इनको एक इसी परफेशनल एकनोमिक टीम आए कि जो मैश्यत को सही रास्ते पर लगा दे एक रह वो चल पड़े उस रास्ते पर फिर उसके बाई एलेक्शन हो और ये लोग फिर चलाते रहें फिर ये दे कन्स्टेंट विदिन जो कंस्ट्रेंट्स उनकी रखी जाएंगे देखें पाकिस्तान का कानूं था 2005 का फिसकल रिस्पॉंसिबिलिटी एंड डेट लिमिटेशन एक्ट उस पर मेरा प्रेटिशन भी पड़ी है सुप्रीम कोर्ट में बहुत अफसों से कहना पड़ता है सुप्रीम कोर्ट ने समझने के बाद भी उसको नहीं उठाया अगर आज चे दो साल पहले उठा ले थे एक तर्सल्सल जमूरिये कुदों हकूमतों का किसे नहीं किसी शकल में चल रहा है अब उसके अंदर को अच्छा है को बुरा है को बहुत अच्छा है को बहुत बुरा है लेकिन हो सब चली रहें तीसरी सिस्ट्योशन आई आगे जहां पर स्यासदान आज बात करने के लिए बेगसे कज़ात राजी नहीं है अब उन से ये पूछा जाए कि बहीं ये जो जो आपको इस्टाब्रिश्मेंट इशारे करती है और बताती है कि तुम उससे बात ना करो ये पागलें जो सुन लेते हैं बात बैटके ये बैसे तो हर चीज़ के अंदर बहुत से आने हैं इनको हर एक एक चीज़ का पता है ये कि मेरे हमेरे है इस आर्गुमिंट को यहां पे हमें मेरी समझ के मुदाबेर हमें अब रोक देना चाहिए ओश्रह का और आगे चलने के जोरोत है कि मैशıyı को ठीक के से करना है और क्या हमारे सियासे दानों में वो काबलियत है कि मईशेत को और सियासत दो Nur P तो टीक करने की काभियत रखते हैं या निया रखते हैं एक छोटी सी मिसाल है अभी आपने के अंदर आजम खान साथ को चीफ मिनिस्टर लगा दिया ठीक है जब तक आप मैं हमेशा कहता हूँ गलाफ देते रहेंगे उन गलाफों के अंदर गुना चुपते रहेंगे नमस्कार दोस्त जहन दोस्त पाकिस्तान में सब्बर जैदी टाइब के लोग पाकिस्तानियों को ये सला दे रहे हैं कि पाकिस्तान डेफॉल्ट हो जाएगा तो पाकिस्तान की ही भलाई है पाकिस्तान अमेरिका के चुंगल से निकल सकता है डेफॉल्ट करके क्योंकि पाकिस्तान के पास इतना ज़्यादा कर्च हो चुका है कि पाकिस्तान अदा नहीं कर सकता है इसलिए पाकिस्तान को डेफॉल्ट होने में ही भलाई है और अमेरिका के चुंगल से निकल कर रसी और चाइना के गोद में जा सकता है लेकिन पाकिस्तान के कुछ अर्तसास्तरी पाकिस्तान की सरकार को चेता रहे हैं उनका कहना है यदि पाकिस्तान डेफॉल्ट होगा तो स्री लंका से भी बुरे हालात होंगे क्योंकि पाकिस्तान की आवादी स्री लंका से कई गुना जादा है यदि पाकिस्तान डेफॉल्ट करता है तो लोग मारा काट इतनी जादा करेंगे कि पाकिस्तान की फोज और पाकिस्तान की सरकार के हाथ से निकल जाएगी बात क्योंकि पाकिस्तान इस बक्त इतना ज़्यादा दैसतगर्दी की लपेट में है कि पाकिस्तान कुछ चारों तरफ से इच्छ तरफ पड़ रहे हैं इरान से लेकर अफगानिस्तान तक के बॉर्डर पर पाकिस्तान पर हमले हो रहे हैं जिसमें पाकिस्तानी फोजी बहुत जा जानतिया है आपकी कह रहा है कमेंट में जरूर सेयर करें यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें पीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें और सेयर करें जैहिंद वन दे मात्रम